Assalamu alaikum students, how are you? I am your nursery class teacher. Today is 7th September 2021 and the day is Tuesday. Open your English notebook. Today my topic is dictation word. Students, कल हम डिक्टेशन वर्ड टाइगर तक राइट कर चुके हैं, आज उससे आगे राइट करेंगे अर्न। अर्न कैसे राइट करते हैं? Look at the white board. जब भी कोई वर्ड राइट करते हैं तो यू हमेशा फर्स्ट लेटर हम कैपिटल राइट करते हैं, तो यू भी हम कैपिटल राइट करेंगे। U R N urn. Urn यानी सुराही या मट्टी का बर्तन। Next open your math notebook. Today the topic is word counting. Students, digit counting भी आप राइट कर चुके हैं और ज़ीरो और वन आपको पहले कल सिखाया जा चुका है। ज़ीरो एंड वन के बाद two. What comes after zero and one? Two. T W O two. कोई भी वर्ड राइट करते हुए first letter capital and next small letters. T W O two. Count these. One two. How many ice creams? One two. What comes after two? Three. First letter capital and then small. T H R double E three. Double E mean two time E. T H R double E three. Count these. One two three. How many ice cream? Three. Now open your Urdu notebook. आज का हमारा उन्वान है अलिफ के साथ दो हरफी अल्फाज। स्टूडेंट्स, कल हम बा सा सीख चुके हैं। सा के बाद जीम का ख़ानदान आता है, बा के ख़ानदान के बाद जीम का ख़ानदान आता है। आज हम सीखेंगे कि जीम के ख़ानदान को हम अलिफ के साथ मिलाकर कैसे लिखते हैं। सबसे पहले हम जीम की आधी अशकाल राइट करेंगे, फिर उसके साथ अलिफ राइट करेंगे। जीम अलिफ जा, जीम, जीम के बाद चे, चे की आधी अशकाल राइट करेंगे और उसके साथ अलिफ, चे अलिफ चा। हे की आधी अशकाल राइट करेंगे, उसके साथ अलिफ, हे अलिफ हा। खे की आधी अशकाल राइट करेंगे, उसके साथ अलिफ, खे अलिफ खा। अब इसको कैसे पढ़ेंगे ये मैं आपको बताऊंगी। सबसे पहले हमने जीम की साउंड पढ़नी है। जीम की साउंड टीचर ने आपको कैसे बताई थी? ज। अलिफ की साउंड कैसे थी? अ। ज अ ज।
चे की साउंड क्या थी? च। अलिफ की साउंड क्या थी? अ। चे, अ, च। हे की साउंड क्या थी? ह। अलिफ की साउंड क्या थी? अ। ह, अ, हा। खे की साउंड क्या थी? ख। अलिफ की साउंड अ, ख। तो स्टूडेंट्स, आज हमने पढ़ा जा, चा, हा, खा। स्टूडेंट्स, जितना भी टीचर ने आपको पढ़ाया है आपने वो सारा राइट करना है, मम्मा को चेक करवाना है। जब आप स्कूल आएंगे तो टीचर ने भी आपका चेक करना है और आपको जो भी डायरी भेजी जाती है कुरान की और बाकी सब्जेक्ट्स की, वो भी आपने मम्मा के पास पास बैठ के पढ़नी है, सुनानी है, याद करनी है। फिर टीचर ने छुट्टियों के बाद आपसे वो सारा चेक करना है। ओके, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।